कहानी एक स्कूल टीचर गांधी Mahaan के बारे में है। जब वह अपनी पर्सनल फ्रीडम के लिए आइडियोलॉजिकल लाइफ को छोड़ के गलत रास्ता पकड़ लेता है तब उसकी फैमिली उसे छोड़ के चली जाती है, लेकिन उसके अपने कुछ सपने होते हैं जिसे वह पूरा करना चाहता हो। वह इसी गलत रास्ते पर चल के एक बिलीनियर आदमी बनता है और पूरे तमिलनाडु स्टेट में उसका नाम होता है, लेकिन फिर भी वह अपनी लाइफ में अपनी फैमिली को हमेशा मिस करता रहता है। मूवी की स्टार्टिंग नाइनटीन सिक्सटी एट से होती है, जहां पर मोहनदास जी पूरे तमिलनाडु स्टेट में शराब बंद करने का आंदोलन चला रहे होते हैं। दूसरी तरफ उनका जवान बेटा गांधी Mahaan जुए की लत में लग जाता है और शराब भी पीता है। एक बार जुआ खेलते वक्त गांधी Mahaan और उसके दोस्तों के बीच में फाइट हो जाती है, जिससे उन लड़ते वक्त उनके चेहरे पर निशान पड़ जाते हैं। जब यह बात गांधी Mahaan के पिता मोहनदास जी को पता चलती है तो उन्हें बहुत दुख होता है। उनका अपना ही बेटा बिगड़ गया। वह उसे सबक सिखाने की सोचते और उसे कसम दिलाते कि तुम जिंदगी में कभी शराब नहीं पियोगे और मेरे मरने के बाद इस आंदोलन को आगे रखोगे। अब कहानी नाइनटीन नाइंटी सिक्स में आ जाती है। अब गांधी Mahaan एक चालीस साल का स्कूल टीचर होता है। उसकी पत्नी नाची और उसका बेटा दादा होता है। एक बार गांधी Mahaan के बर्थडे के दिन वो सभी मंदिर में जाते हैं। मंदिर में गांधी Mahaan को एक भिखारी मिलता है। वह उससे कहता है कि तुम अपनी लाइफ उन पचानवे परसेंट लोगों की तरह जी रहे हो जो अपने असूलों के लिए जीते हैं, जो कभी खुद के लिए नहीं जी पाते, हमेशा दूसरों के लिए जीते और जीवन भर खुश नहीं रहते। बस पांच परसेंट ही ऐसे लोग होते हैं जो खुद के लिए जीते हैं, जिनके कोई असूल नहीं होते, वो हमेशा अपने मन का करते हैं। तुम उन लोगों की तरह कभी नहीं जी सकते, तुम हमेशा उन पचानवे परसेंट लोगों की तरह ही रहोगे मरते दम तक। यह बात गांधी Mahaan के दिल में बैठ जाती और वह इसी के बारे में सोचता रहता है। अगले दिन उसे पता चलता है कि उसकी वाइफ और उसका बेटा मंदिर के दर्शन के लिए जा रहे हैं। वह दो दिन के लिए जा रहे होते हैं। यह बात सुन के गांधी Mahaan को बहुत खुशी होती है और वह सोचता है कि इन दो दिनों में वह अपनी लाइफ को अपनी तरह से जिएगा। वह अपनी लाइफ जीने के लिए एक बार में जाता है जहां वह खुल के शराब पीता है। वहीं बार में उसे उसका पुराना स्टूडेंट रॉकी मिलता है। वह गांधी Mahaan को पहचान लेता है। वह गांधी Mahaan को उन दो दिन सेलिब्रेट करने में हेल्प करता है। वह उसे तरह तरह की शराब पिलाता है जिससे गांधी Mahaan बहुत खुश होता है। फिर रॉकी गांधी Mahaan को अपने पिताजी से मिलाने ले जाता है। उसके पिता का नाम सत्यवान होता है और वह उस टाइम पे जुआ खेल रहे होते हैं। उसी टाइम पे गांधी Mahaan वहां पहुंचता है और वह उनकी जुआ जीतने में हेल्प करता है क्योंकि वह उसमें एक्सपर्ट होता है। जैसे ही गांधी Mahaan सत्यवान के चेहरे पर वो निशान देखते वो उसे पहचान जाते हैं कि अपन दोनों बचपन के फ्रेंड है और वो बहुत खुश होते और साथ में पूरी रात जुआ खेलते और शराब पीते हैं। यह बात गांधी Mahaan की वाइफ को और उसकी फैमिली को पता चल जाती है कि उसने अपनी कसम तोड़ी और शराब, जिससे उसकी वाइफ और उसका बेटा घर छोड़ के चले जाते। वह बहुत कोशिश करता है उनको वापस लाने की, लेकिन वह वापस कभी नहीं आते। फाइनली गांधी Mahaan डिसाइड कर लेता है कि वह अब सत्यवान और रॉकी के साथ ही रहे। फिर गांधी Mahaan सत्यवान को आइडिया देता है कि तुम अपने पिता की शराब को किसी नाम के साथ बेचो और उसे बोतल में बंद करके बेचो। फिर गांधी Mahaan सत्यवान के पिता के नाम के ऊपर उस शराब का नाम सूरा रखता है। वह शराब बहुत पॉपुलर हो जाती है और वो बहुत सारा पैसा कमा लेते हैं। फिर इसी तरह से आगे चल के गांधी Mahaan और सत्यवान दोनों मिलके एक सिंडिकेट बनाने की सोचते हैं कि पूरे तमिलनाडु स्टेट में सिर्फ हर बार में हमारी ही शराब बिकी जाएगी और किसी की शराब नहीं बेची जाएगी। लेकिन इस टाइम पे एक सदस्य इनका विरोध करता है, लेकिन तब तो वो दोनों उस सदस्य से निपट लेते हैं और उसे वहां से भगा देते हैं। लेकिन बाद में वह आदमी अपना बदला लेने के लिए तीनों को किडनैप करवा लेता है और वह सत्यवान को सबक सिखाने के लिए उसके बेटे रोकी को मारना चाहता है। जैसे ही वह रोकी को मारने की करता है, गांधी Mahaan उसे बचा लेता है, उन सबको पीट के वहां से भगा देता है। सत्यवान को ये बात उसके दिल पे लग जाती है। उसे लगता है कि यह सब उसके कर्मों की सजा है जिसकी वजह से उसका बेटा अभी अभी मौत से बचा है। इस घटना से सत्यवान बदल जाता है। वह एक धार्मिक आदमी बन जाता है और ईश्वर की शरण में चल जाता है। वह गांधी Mahaan को शराब बंद करने को कहता है, लेकिन उस टाइम पे गांधी Mahaan उसे समझा लेता है। इसी तरह से उनकी कहानी आगे बढ़ती रहती है और वो धीरे धीरे पूरे तमिलनाडु स्टेट के सबसे बड़े आदमी बन जाते हैं। लेकिन तभी तमिलनाडु गवर्नमेंट ये अनाउंस करती है कि अब तमिलनाडु के सारे बार में सिर्फ वही शराब बेची जाएगी जिसे हम बेचने की मंजूरी देते हैं। इसलिए गांधी Mahaan और सत्यवान उस गवर्नमेंट की लिस्ट में अपनी शराब का नाम भी ऐड करवाना चाहते हैं। इसलिए वह एक गवर्नमेंट के नेता ज्ञानम से मिलते हैं, लेकिन उन्हें पता चलता है कि ज्ञानम भी उनके बचपन का दोस्त है और साथ में जुआ खेलते थे। वह ज्ञानम से डील कर लेते हैं और अपनी शराब और अपनी शराब को गवर्नमेंट की लिस्ट में ऐड करवा लेते हैं। लेकिन तभी सारे शराब माफियों के ऊपर सी बी आई इंक्वायरी बैठ जाती, सभी कलेक्टर की देखरेख में होती है। ज्ञानम गांधी Mahaan को यह ऑफर देता है कि अगर वह कलेक्टर को मरवा देगा तो वह उसे एक बड़ा कॉन्ट्रैक्ट दिला देगा और गांधी Mahaan और ज्ञानम दोनों के कलेक्टर की हत्या करवा देते हैं। आगे चल के ज्ञानम डिप्टी चीफ मिनिस्टर बन जाता है और इसमें सत्यवान और गांधी Mahaan उसकी हेल्प करते हैं, सारा पैसा वही लगाते हैं। एक बार ज्ञानम सत्यवान और गांधी Mahaan को मोनोपोली का ऑफर देता है जिसके अंदर वह सारे लो क्वालिटी को शराब बनाने की कहता है और उसे तरह तरह के नामों से बना के बेचने को कहता है। लेकिन सत्यवान उसे मना कर देता है। वह अपने पिता के नाम को बदनाम नहीं करना चाहता होता है, जिससे ज्ञानम नाराज हो जाता है और सत्यवान और गांधी Mahaan की शराब सोरा का लाइसेंस कैंसिल करने की धमकी देता है और उन, उनसे बदतमीजी करके उन्हें अपने ऑफिस से बाहर निकलवा देता है। लेकिन तभी वो दोनों ज्ञानम को ब्लैकमेल करते हैं। ज्ञानम का अपनी कॉलोनी वाली एक महिला से अफेयर होता है और जिसका एक बेटा होता है एंथनी। वह एंथनी का सहारा लेके उससे ब्लैकमेल करते हैं, यह बात हम मीडिया में बता देंगे जिससे तुम्हारी रेपुटेशन और कुर्सी दोनों चली जाएगी। इससे ज्ञानम डर जाता है और पूरी रेस्पेक्ट से उन्हें अपने ऑफिस में बुलाता है और उन, और उनकी शराब के लाइसेंस को ओके कर देता है। दूसरी तरफ गांधी Mahaan अपने दोस्त माइकल के कहने पर एक उत्सव में जाते हैं और वहां वह उत्सव में खुल के डांस करते हैं। उसी उत्सव में डांस करते वक्त गांधी Mahaan का बेटा दादा भी वहां आता है। अब वह बड़ा हो चुका होता है और वह दोनों एक साथ डांस करते हैं। वह डांस करते हुए उन्हें कहता है कि मैं तुम्हारा बेटा हूँ। लेकिन तभी दादा गांधी Mahaan के दोस्त माइकल को मार देता है और गांधी Mahaan से कहता है कि ये पुलिस इनकाउंटर, वो एक स्पेशल पुलिस ऑफिसर है जिसे एक स्पेशल मिशन से भेजा गया है पूरे तमिलनाडु स्टेट में शराब माफिया को खत्म करने के लिए। वह कहता है कि मैं सिर्फ तुम्हें नहीं मारूंगा लेकिन बाकी सबको मार डालूंगा। फिर कहानी दादा के फ्लैशबैक को दिखाती है कि वह कैसे अपने पिता से घृणा के साथ बड़ा हुआ, वह अपने पिता से नफरत करने लगा था, कैसे उसके पिता की वजह से उसकी फैमिली को इतनी तकलीफ उठानी पड़ी। वह हमेशा अपने पिता के शराब के कारोबार को बंद करने और सबको खत्म करने के बारे में सोचता था और वह उनसे बदला लेने के लिए पुलिस फोर्स ज्वाइन करता है। उसके दिमाग में बस यही सनक सवार होती है, वह अपने हर हाल में अपने पिता से बदला लेगा और उनके शराब के कारोबार को बंद करके रख देगा। इसके लिए वह अपने सीनियर से रिक्वेस्ट करके तमिलनाडु स्टेट में चला जाता है स्पेशल ऑफिसर बनके। और इस स्पेशल टीम को तमिलनाडु में आने के लिए ज्ञानम ने ही परमिशन दी होती है क्योंकि वह भी इन दोनों से बदला लेना चाहता होता है। लेकिन तभी दादा एंथनी को उठा लेता है और उसे एक सुनसान जगह पे ले जाता है और एंथनी को रॉकी से बात करते हुए वह वहीं मार डालता है और फिर वह कहता है कि अगला नंबर रॉकी का होगा। लेकिन तभी गांधी Mahaan रॉकी को ये बता देता है कि वह मेरा बेटा है और वह मुझसे बदला लेने के लिए यह सब कर रहा है। लेकिन तभी रॉकी जिद करता है कि हम दादा से मिलने चलेंगे और उसे एक फैमिली की तरह समझाएंगे, कहेंगे कि हम एक परिवार है, और वो दोनों दादा से मिलने चले जाते हैं। लेकिन दादा बहुत निर्दयी आदमी होता है और वह किसी की नहीं सुनता, उसे हर हाल में अपना बदला लेना होता है और वह रॉकी को वहीं पर मार डालता है। इससे गांधी Mahaan को बहुत गुस्सा आता है और वह उन सबको वहीं पर मार डालता है, लेकिन वह दादा को छोड़ देता है, लेकिन उसे बुरी तरह से घायल कर दिया होता है। दूसरी ओर गांधी Mahaan नाची के पास जाता है और उसे समझाता है कि तुम दादा को समझाओ, लेकिन दादा उनकी बात नहीं सुनता है। तभी नाची गांधी Mahaan के साथ रहने आ जाती है, लेकिन उसी टाइम ज्ञानम दादा को किडनैप कर लेता है और वह गांधी Mahaan को यह कहता है कि तुम्हें अपने बेटे की जान चाहिए तो तुम्हें सत्यवान को मारना होगा। यह सुन के गांधी Mahaan बहुत परेशान हो जाता है। एक तरफ उसका अपना बेटा होता है और दूसरी तरफ उसका जिगरी दोस्त होता है। तभी गांधी Mahaan सत्यवान के पास जाता है, लेकिन सत्यवान के पास रॉकी को मारने का एक वीडियो होता है और उसमें पता चलता है कि उसमें गांधी Mahaan भी है। लेकिन गांधी Mahaan उसे समझाने की करता है कि हम कि हम रॉकी की जिद करने पर ही वहां गए, लेकिन दादा ने मेरी एक नहीं सुनी और उसे मार डाला। यह सुन के सत्यवान को बहुत गुस्सा होता है और वह अपने आदमियों से गांधी Mahaan को मारने की कहता है और कहता है कि इसके बाद मैं तुम्हारे बेटे दादा को मारूंगा, जिससे गांधी Mahaan को गुस्सा आता है और वह उसी टाइम पे उन सारे आदमियों को और सत्यवान को मार डालता है। दूसरी तरफ गांधी Mahaan अपनी कार को जला देता है जिसे सत्यवान ने और गांधी Mahaan ने दोनों ने साथ मिलकर खरीदी होती है। तभी दादा उसके पास आता है और उसे अपनी कार में बिठा के ले जाता है और वह गांधी Mahaan को बताता है कि यह सब उसका पूरा प्लान था, उसे ज्ञानम ने किडनैप नहीं किया होता है, वह उसके प्लान का एक हिस्सा होता है। दादा चाहता होता है कि सत्यवान को सिर्फ तुम ही मारो। सत्यवान को गांधी Mahaan के हाथों से मरवाने के लिए दादा ने यह पूरा प्लान बनाया होता है।
यह सुन के गांधी Mahaan शौक हो जाता है, लेकिन वह भी एक प्लान बनाता है और वह दादा को यह कहता है कि नाची को ज्ञानम ने किडनैप कर लिया है, क्योंकि ज्ञानम को यह पता होता है कि तुम मेरे बेटे हो और ज्ञानम नाची को तभी छोड़ेगा जब तुम मुझे मारोगे। लेकिन रियलिटी में ऐसा कुछ नहीं हुआ होता है। नाची को भांग की गोली दे के गहरी नींद सुला दिया होता है, जिससे दादा को लगता है कि उसका किडनैप हो गया है क्योंकि वह फोन नहीं उठाती। और तभी गांधी Mahaan दादा को ज्ञानम के पास भेजते हैं उसे मारने के लिए और दादा ज्ञानम और उसके सारे आदमियों को मार डालता है। और तभी गांधी Mahaan दादा को फोन करके सब कुछ बता देते हैं कि यह मेरे प्लान का हिस्सा था, जैसा तुमने मेरे साथ किया वैसा ही मैंने तुम्हारे साथ किया। अब मैंने अपनी और सत्यवान की सारी संपत्ति एक संस्था को डोनेट कर देती है जो शराब पीने से बीमार हुए मरीजों की हेल्प करेगी। मैं अब गांधी Mahaan असल में Mahaan बन जाऊंगा और तुम एक क्रिमिनल बन जाओगे क्योंकि तुमने ज्ञानम को मारा है। मैंने यह सब कुछ तुम्हें सबक सिखाने और गिरफ्तार करवाने के लिए किया है। सबको अपनी अपनी लाइफ जीने का हक है, सबकी अपनी पर्सनल फ्रीडम होती है। हमें किसी को फोर्स नहीं करना चाहिए कि हमें क्या असूल बनाने चाहिए, किस रास्ते पे जाना चाहिए। लाइफ में सब कुछ बैलेंस होना चाहिए। और इसी के साथ मूवी की कहानी खत्म हो जाती है।